ये है बिग बॉस की अब तक की दस ऐसी जोडियां जो भूल गए के घर में कमरे भी लगे हैं बिग बॉस ये एक ऐसा घर है जहाँ पर हर साल हमें कोई नप कोई नई लवबर्ड्स की जोड़ी देखने को मिलती है हर बार कुछ ऐसे कपल्स आते हैं जो लोगों को हमेशा याद रहते हैं पर आज हम आपको कुछ ऐसी जोडियों के बारे में बताने वाले हैं जुन्होंने कैमरे से सामने होने के बाद भी सभी हबें पार कर दी थी तो आज हम आपको उनहीं जोडियों के बारे में बताने वा सीजन 10 में नजर आये मुना लीसा और मनू को आज पूरा देश जनता है और इनकी दोस्ती के बारे में भी और शोव में कई बार इन दोनों ने एक दूसरे को कई बार हुग और गाल पर किस भी काया है युविका चौदरी और प्रिंस नरुला प्रिंस और युविका की मुलाकात बिग बॉस के 9 सीजन में हुई थी और बहुत ही जल्द ये दोनों शादी भी करने वाले है पर बिग बॉस के घर में इन्होंने भी कैमरे के सामने बहुत सी ऐसी चीजे की हैं जिसके बारे में आंडरा बिग बॉस सीजन आठ के विनर गौतम गुलाटी को इस शो के दोरानी आंडरा से प्यार हो गया था और इन दोनों ने भी कैमरे के सामने खूब इसक लड़ाए थे करिश्मा तना और उपेन पटेल सीजन आठ के कंटेस्टेंट करिश्मा तना और उपेन पटेल की जोड़ी को भी लोगों ने बहुत पसंद किया था पर कई बार ऐसा भी देखा गया कि ये दोनों जैसे भूल ही गये थे कि इनके सामने कैमरे है वैसे आपको बता दे कि बा दौरान कैप सुर्फिया बटोरी थी पर इस शो के बाद इन दोनों के रिष्टा खत्म हो गया तनीशां और अर्मान कोहली बिग बॉस सीजन 7 का हिससा रहे तनीशां और अर्मान कोहली काफी बार कैमरे के सामने भी इस क्लडाती नजर आये थे आपको बता दे कि सल्मान न पारे में तो हर बिग बॉस फैन जनता है इन दोनों ने तो इस शो के दोरान सभी हदें पर कर दी थी। सभी हदें पर कर दी थी।